13 सितंबर 1948 ये वो तारीख है जब भारतिय सेना ने ओप्रेशन पोलो को अंजाम दिया इस ओप्रेशन का खेल से कोई लेना देना नहीं था बलकि ये भारतिय सेना की हैदराबाद में विले के लिए सेन ने करवाई थी भारत के इस कदम से पाकिस्तान बहुत छटपटाया उसने संजुत राष्ट में भी इस मामले को उठाने की कोशिस की लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ छेतरफल के लियाज से तब हैदराबाद रियासत इंगलेंड और स्कॉटलेंड के कुल भुभाग से कहीं ज्यादा बड़ी थी अंग्रेजों के दिनों में भी हैदराबाद की अपनी सेना रेल सेवा और डाकतार विभाग हुआ करता था अबादी और सकल राष्टिय उत्पाद की द्रिष्टी से हैदराबाद भारत का सबसे बड़ा राजगहराना था छेतरफल था 82,697 वर्ग मिल निजाम ने भरपूर कोशिस की कि उनकी रियासत किसी हालत में भारत में नहीं मिल पाए उन्होंने पाकिस्तान के काईदयाजम जिन्ना को काफी मोटी रकम इस बात के लिए दी थी कि वो हैदराबाद को भारत में नहीं देने को लेकर मदद करेंगे जिन्ना ने उन्हें इसका भरपूर आस्वासन भी दिया था इसके अलावा निजाम के रिष्टे कई और देशों से भी थे सबसे बड़ी बात निजाम की साधी तुर्की के आखरी खलीफा की बेटी से हुई थी उन्हें टाइम में जिन्ने दुनिया का सबसे धनी सक्स भी आँका था पुर्धान मंत्री नहरू और मांट बेटन इस पक्ष में थे कि पूरे मसले का हल सांतिपून ढंग से किया जाना चाहिए सरदार पटेल इस से सहमत नहीं थे उनका मानना था कि उस समय का हैदराबाद भारत के पेट में कैंसर के समान था जिसे बरदास्त नहीं किया जा सकता एक समय जब निजाम को लगा कि भारत हैदराबाद के विले के लिए द्रेट संकल्प है तो उन्होंने ये पेशकस भी की कि हैदराबाद को एक स्वायत राजे रखते हुए वी देसी मामलों रक्षा और संचार की जिमेदारी भारत को सौप दी जाए हलांकि निजाम के इन डिमांज को भारत ने स्विकार नहीं किया क्योंकि पटेल हैदराबाद पर सैन्य कारवाई के पक्ष में थे इसके बाद सरदार पटेल ने हैदराबाद के खिलाप सैनिक कारेवाई को अंतिम रूप दिया पटेल ने घोसरा की कि भारतिय सेना हैदराबाद में घोस चुकी है इसे रोकने के लिए अब कुछ नहीं किया जा सकता निजाम को पाकिस्तान का भी समर्थन मिल रहा था ऐसे में सरदार पटेल ने सैन्ने कारेवाई का आदेश दे दिया भारतिय सेना की इस कारेवाई को आपरेशन पोलो का नाम दिया गया क्योंकि उस समय हैदराबाद में विशो में सबसे ज़्यादा सतर पोलो के मैदान थे भारतिय सेना की कारेवाई हैदराबाद में पांच दिनों तक चली इसमें 1373 राजाकार मारे गए हैदराबाद स्टेट के 807 जवान भी मारे गए भारतिय सेना ने 66 जवान खोए जबकि 96 जवान घायल हुए भारतिय सेना की कारेवाई सुरू होने से दो दिन पहले ही 11 सितंबर 1948 को पाकिस्तान के संस्थाफक मोहमद अली जिन्ना का निधन हो गया था इस सफल ओप्रेशन के बाद सरदार पटेल हैदराबाद हवाई अड़ा पर जब पहुचे तो निजाम उनके सामने जूके हुए थे चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही बिलते हैं अगले वीडियो में तब तक कीप सर्चिंग फर नॉलेज और ट्राइट टू बी अ काइन परसन और मोस्ट इंपोर्टेंट प्लीज वीर मास्क और फॉलो कोविड-19 गाइडलाइन्स